Hi friends, welcome to my channel Renuka's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ दिवाली स्पेशल karanji. Karanji के लिए यहाँ पे मैंने सूखा खोबरा लिया है, इसे गरम कर लेंगे। और यहाँ पे दो सौ ग्राम रवा लिया है, इसे भी गरम कर लेंगे। ज़्यादा गरम नहीं करना है, इसे हम निकाल लेते हैं। काजू, बादाम, किशमिश आपको कुछ भी ऐड करना है आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने लिया है काजू, बादाम और किशमिश। पाव किलो पिठी शक्कर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसे साइड में रख देंगे। यहाँ पे मैंने लिया है आधा किलो मैदा। मैदे में हम थोड़ा सा नमक और तीन चम्मच डालडा डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें गूंदना रहेगा। थोड़ा और पानी ऐड करेंगे और अच्छे से गूंद लेंगे। जितना अच्छे से हम गूंदेंगे उतना ही अच्छे से karanji बनेंगे। आटा गूंद कर रेडी है, इसे हम दस मिनट के लिए रखेंगे। दस मिनट हो चुका है, अब इसका हम रोटी बेलेंगे। इसमें हम एक चम्मच karanji का मसाला डालेंगे। आपको जितना क्वांटिटी चाहिए आप डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने एक चम्मच लिया है। और साइड में हमें पानी लगाना है। पानी इसीलिए लगाना है ताकि हमारा जो karanji का मसाला है वो बाहर ना निकले तेल में डालने पर। और इस तरीके से हमें प्रेस करना है। इससे क्या होगा, आटा हमारा अच्छे से चिपक जाएगा। और अभी कट कर लेंगे। इसी तरीके से हमको सभी karanji को बना लेना है। अभी मैं रेडी कर कर फिर आपको मैं तेल में तल के दिखा देती हूँ।
Karanji ready हो चुका है। अभी हम गैस पे कढ़ाई चढ़ा देंगे। कढ़ाई गरम होने के बाद ही हम इसमें तेल डालेंगे। तेल हमें थोड़ा ज़्यादा ही डालना है। तेल गरम हो चुका है। इसके अंदर अभी एक एक करके हम karanji छोड़ेंगे और फ्राई कर लेंगे। अब एक एक करके karanji को पलट लेना है। Karanji हमारा दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुका है। अभी मैं आपको तेल से निकाल कर अभी प्लेट में सर्व करके बता देती हूँ। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। और भी वीडियोस मेरे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ये देखिए karanji कितना फुला फुला और कितना स्वादिष्ट बना है। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। आप भी अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you for watching my video.